प्रोग्राम किया जा रहा है कि बच्चों को किस तरह से शिक्षित करना है हमारे साथ डिरेक्टर आफ एजुकेशन रजनी कांथ जी है सबसे पहला तो चानेंगे इस प्रोग्राम के अबारे में शेरिमान जी सागता आपका जम्मू पलिवर्तर न्यूस में क्या पतना चाहोगे आज क्या कारे करम किया जा रहा है यह हमने एक दिन की एक इंडक्शन वर्क्शॉप रखी है बी एड स्टूडेंस के लिए यह अक्चिली में जो पाटिसिपेंट से यह स्टूडेंस नहीं है यह खुद टीचर्स हैं जो की गौब्मेंट और प्राइवेट स्कूल से जम्मू प्राविन्स से आते हैं यह प्रोग्राम इनी के लिए शुरू किया गया है ताकि यह लोग एक अच्छे अपने आपको टीचर साबित कर सकें क्योंकि टीचिंग प्रोफेशन में आज सच कोई ट्रेनिंग फॉर्मल ट्रेनिंग प्रोग्राम होता नहीं है जिससे की टीचर बनता है लेकिन यह सारा करने से दो साल का प्रोग्राम यह अटेंड करने से यह अपने आपको एक बहतर टीचर साबित करने में कामियाब होगे आज किस प्रोग्राम में जो टीचर्स आए हुए है किन स्किल्स के लिए पताया जाएगा मेन फोकस जो है वो है टीचिंग प्राक्टिस के लिए दूसरा है करिकुलम डावलप्मेंट के लिए और तीसरा है कि how you know this entire thing is going to be demonstrated through activities तो एक तो रहता है कि टीचर्स को खास बातों का ध्यान रखना पड़ता है पहले तो चलो टीचर्स मारते भी थे बच्चों आजकल इस पर भी प्रतिवन्द लगा दिया गया है सुप्रीम कोट द्वारा लेकिन क्या कहेंगे कि किस दर से मुनब विकानिकता के तहत बच्चों को आप कंट्रोल कर सकते हैं देखिए बच्चों के साथ डील करने के लिए प्यार से बड़ी कोई और परिभाशा है नहीं प्यार से ही बच्चों को डील किया जा सकता है और जब टीचर खुद संक्षम हो अपनी काबलियत में तो फिर उसका इंपक्ट जो है बच्चों पर आटोमाटिकली अच्छा ही पड़ता है अगर टीचर में कोई खामी रहती है तो स्टूडेंस जो हैं वो नॉन सीरियस हो जाते हैं इस प्रोग्राम से एक अपर्शनिटी मिलेगी इन टीचर को अपने टीचिंग स्किल्स को इंप्रूव करने के लिए और शार्फन करने के लिए जिससे कि यह अपने आपको एक बह कर सकेंगे और इन से पढ़के जाने वाली जो जैंडरेशन होगी वो भाविश्य में अच्छा करेगी एक आखरी स्वाल क्या पूरे जमू कश्मीर के जो प्राइवेट स्कूल्स है उनिके टीचर आया है बाहर से भी आये हुए और कितने ने कितनों ने इस सेमिनार में जो 276, 376 कंडिडेट्स जो हैं उन्होंने एडमिशन लिया है और ये वो कंडिडेट हैं जिनको इनके पेरेंट डिपार्टमेंट्स ने स्पांसर किया है ये प्रोग्राम करने के लिए शुक्रिया मरसा बात करने के लिए तो तर्श को ये थे डिस्टेंस एजुकेशन के डिर अधर्टमेंस नमश्कार